हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा इस वीडियो में कि User Accounts क्या होता है और कैसे बनते हैं, उस पर पासवर्ड कैसे लगाया जाता है और इसके बाद उसका क्या फ़ायदा होता है ये भी मैं बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताएं। तो सबसे पहले हम चलते हैं User Accounts होता क्या है। जब हम कोई कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो कुछ इस तरह से हमारे पास से किसी के पास एक यूज़र आता है, किसी के पास दो और किसी के पास तीन आता हो। तो क्या होता है कि इसमें हम अगर तीन चार आदमी एक ही लैपटॉप को चला रहे हैं बारी बारी से, तो हम अपना अपना यूज़र बना लेंगे। और इसका फ़ायदा ये होता है कि आप अपना अपना पासवर्ड से अपना अपना यूज़र को खोल सकते हैं और उसमें डेटा सेव कर सकते हैं। एक इसमें एक एडमिनिस्ट्रेटर होता है जिसके पास फुल पावर होता है किसी भी यूज़र का डाटा देखने का, बट ये जो एक स्टैंडर्ड यूज़र होता है वो एडमिनिस्ट्रेटर का डाटा कभी भी नहीं देख पाएगा। तो चलिए आइए देखते हैं हम इसका और भी इसका और भी फ़ायदा होता है क्या। जैसे कि आपने आपके घर में बच्चे हैं, बच्चे को आपने क्या क्या एडमिनिस्ट्रेटर यूज़र कभी भी मत दो, उसे स्टैंडर्ड यूज़र बना दो। और उस स्टैंडर्ड यूज़र देने के फ़ायदा क्या होगा कि आप बच्चे पर नज़र रख सकते हैं, उसके क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताना। और आगे हम चलते हैं वीडियो में। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ से आएंगे और स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद control panel पर क्लिक, और control panel पर क्लिक करने के बाद User Accounts पर क्लिक करेंगे। User Accounts आ रहा है यहाँ पर, और ऐड और रिमूव User Accounts कभी-कभी ऐसे नहीं आएगा, कभी कभी जो है आपका इस तरह से आएगा, तो इस तरह से आएगा। तो इसमें भी कोई भी घबराने की बात नहीं है। यहाँ पर User Accounts यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ से आएंगे मैनेज अकाउंट, और मैनेज अकाउंट में जाने के बाद ये देखिए हमारा टिक टिक जो है एडमिनिस्ट्रेटर यूजर है और एक गेस्ट है। गेस्ट में ज़्यादा ऑप्शन नहीं आता, उसमें वाईफाई ऑन करना है या नहीं करना है, नेट चलाने देना है या नहीं देना है, इस पर आप उस पर गेस्ट वाले पर रख सकते हो नज़र। बट हम स्टैंडर्ड यूज़र तो टिक टिक है। अगर इसमें आप पासवर्ड लगाना चाहते हो तो आप यहाँ से क्रिएट पासवर्ड या यहाँ पर एक चेंज पासवर्ड, यहाँ पर पासवर्ड इसमें नहीं है तो आ रहा है, सॉरी पासवर्ड पहले से लगा हुआ है तो यहाँ पर आ रहा है चेंज पासवर्ड। तो हमारे जो मैंने पहले का पासवर्ड था वो यहाँ पर डालेंगे और इसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पर कोई भी न्यू पासवर्ड डाल देंगे और वही पासवर्ड न्यू डालें वही कंफर्म भी कर देंगे। यहाँ पर हमने कंफर्म कर दिया। यहाँ पर पहले मेरा टी था और यहाँ पर भी मैं दोबारा डाला जी और इसमें डी जी। तो और यहाँ हिंट में आप जे आई लिख सकते हो या जी लिख सकते हो, जिससे आपको पता चल जाए कि हिंट में कि हम हमने पासवर्ड क्या डाला था। कभी भी आप अगर मतलब फॉरगेट आप अपन भूल जाते हो पासवर्ड तो, तो हमने यहाँ से जी ही लिख देते हैं नॉर्मल और यहाँ से क्रिएट कर दिया हमने और मेरा पासवर्ड जी हो गया। मतलब क्या हुआ कि इसमें जब मैं कंप्यूटर को ऑन करूँगा जब भी, तो वहाँ पर पासवर्ड जो मांगेगा कंप्यूटर में वो जी मांगेगा और जी डालने के बाद मैं एंटर कर पाऊँगा, इसके अलावा नहीं कर सकता इसे। इसके बाद हम यहाँ से इसमें पिक्चर चेंज कर सकते हैं। यहाँ जो पिक्चर आ रहा है इसमें देख सकते हैं, यहाँ से हम ये वाला पिक्चर हमने लगा दिया यहाँ से।
ये पिक्चर लगा सकते हैं, इसका नाम चेंज करना है टिक टिक का कुछ भी, तो न्यू नेम जो देना है आप दे सकते हो आप। मैं नया नाम यहाँ पर टुक टुक लिख देता हूँ और मैंने टुक टुक करके और चेंज कर दिया। देखिए यहाँ पर टुक टुक हो गया। तो ये होता है आपका एक एडमिनिस्ट्रेटर यूजर है और यहाँ से आप मैनेज अनदर अकाउंट पे जाओगे फिर तो आपको दो यूजर दिखाई देगा। अब तीसरा अगर किसी बच्चे को मुझे देना है यूजर बना के, तो उसमें क्या करेंगे हम यहाँ से क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे और क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम उसका नाम लिखेंगे, जो भी है उनका नाम लिख देते हैं हम कुछ भी। मैंने राजा लिख दिया और राजा लिखने के बाद देखिए यहाँ पर एक स्टैंडर्ड यूजर आ रहा है, एक एडमिनिस्ट्रेटर यूजर। जैसे कि मैंने पहले बताया था, एडमिनिस्ट्रेटर यूजर के पास जो फुल कंट्रोल होता है, किसी भी यूजर के डाटा को देखना, नेट कनेक्ट करना, किसी भी वेबसाइट पर जाना, हर चीज़ कंट्रोल, फुल कंट्रोल होता है। मगर स्टैंडर्ड यूजर जो होता है उस पर फुल कंट्रोल नहीं होता है, वो जो है कभी भी एडमिनिस्ट्रेटर यूजर का कुछ भी डाटा नहीं देख पाएगा और ना ही कोई चीज़ इंस्टॉल कर पाएगा और नहीं अनइंस्टॉल कर पाएगा कोई भी Software. इसमें बहुत सारे जो है लिमिट लगा हुआ रहता है स्टैंडर्ड यूजर पे। इसके बाद हम अगर बच्चे को देंगे तो स्टैंडर्ड यूजर ही हम देंगे और इसके बाद क्रिएट कर देंगे। अगर इसके बाद बच्चे के ये आ गया, दूसरा हमारा राजा नाम से आ गया, अब इस पर हम क्लिक करते हैं, इसका नाम चेंज कर सकते हैं। इसके बाद इसमें पासवर्ड भी आप लगा सकते हैं, यहीं पर क्लिक करोगे CreatePassword, मतलब यहाँ पर जैसे मैंने राजा ही लिखना चाहेंगे तो यहाँ से आर ए जे ए मैंने राजा लिख दिया और यहाँ पर भी राजा ही लिख देंगे हम, मतलब दोनों बार कंफर्म करना है, बराबर सेम होना चाहिए तभी जाके क्रिएट होगा। इसके बाद हिंट में आप आर डाल सकते हो और हिंट में हम नेक्स्ट आर डाल दिया, आर से मुझे पता चल रहा है राजा लिखा हुआ है और यहाँ से क्रिएट कर देंगे। तो जब भी हम अकाउंट इसको ओपन करेंगे तो राजा लिखा हुआ आएगा। तो हम बच्चे को क्या करेंगे, इसका हम पासवर्ड बता देंगे और इसका पासवर्ड हम बिल्कुल भी नहीं बताएंगे। अगर हमारा कोई भी और भी है, एम्प्लॉय भी है, अगर हम कंपनी में काम कर रहे हैं तो हम इसको एडमिनिस्ट्रेटर का उसका पासवर्ड नहीं बताएंगे, हम स्टैंडर्ड खोल के देंगे और उसमें काम करने के लिए से बोलेंगे। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि स्टैंडर्ड यूजर पर क्या-क्या हम जो है उसमें हम लगा सकते हैं बाउंड्रीज, कि हम कौन सा वेबसाइट पर हम जा उसको नहीं जाना चाह देना चाहते हैं, कौन सा गेम उसे नहीं खेलना देना चाहते हैं, तो वो सब आप ऑन ऑफ कर और कितने बजे से टाइम फिर हम उसमें फिक्स कर सकते हैं कि 12 बजे से लेकर 4 बजे तक ही आप कंप्यूटर को ऑन कर सकते हो, इसके बाद ऑन नहीं कर सकते हो और लॉगिन होगा ही नहीं होगा, पासवर्ड कितना भी डाल ले कुछ भी डाल ले ऑन लॉगिन नहीं होगा। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा और इसके बाद लाइक करें, सब्सक्राइब करें और थैंक यू.